Hi guys, good morning. Polytechnic, engineering और फार्मेसी के लिए एडमिशन को लेकर के एक बड़ा न्यूज़ आया है। देखिए, आपको दिख रहा भी होगा, उच्च शिक्षा पॉलीटेक्निक और इंजीनियरिंग कॉलेजों में अगले हफ्ते से एडमिशन होगा। मतलब यहाँ पे फार्मेसी का मेंशन नहीं किया है, लेकिन जो एडमिशन होगा वो तीनों का एक साथ प्रोसेस चालू होगा। ये आपका तीन घंटा पहले ही अपडेट हुआ है रायगढ़ पेज पर, ठीक है। आगे लिखता है, राज्य स्तर पर दो राउंड में होगी काउंसलिंग, दो दिन के भीतर जारी होगी डेट शीट। तो आप लोग का बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि कब तक डेट शीट वगैरह आ सकता है, क्या टाइम ड्यूरेशन हो सकता है। तो यहाँ पे बताया गया है न्यूज़ आर्टिकल में कि दो दिन के अंदर, यानी कि जो भी आपका डेटा होगा, तारीख होगा, वो यहाँ पे जारी कर दिया जाएगा। आगे लिखता है, पॉलीटेक्निक और इंजीनियरिंग कॉलेजों में एडमिशन प्रोसेस अगले हफ्ते से शुरू हो जाएगी। यहाँ पे फार्मेसी मेंशन नहीं किया है न्यूज़ आर्टिकल में, बट यहाँ पे फार्मेसी को भी लेकर के आप चले। इस बार पीटी या पीपीटी या पीपीएसटी नहीं कराकर बारहवीं बोर्ड परीक्षा के अंकों के आधार पर एडमिशन होने हैं। तकनीकी शिक्षा विभाग इसके लिए एक या दो दिन में डेट शीट जारी कर देगा। आगे लिखता है, स्टूडेंट को इस बार तकनीकी शिक्षा विभाग की वेबसाइट, जो कि आपको मैंने बताया भी बहुत बार, CGDTE director of technical education Raipur में जा करके ऑनलाइन आवेदन करना होगा, जो सेंट्रलाइज्ड होगा। क्लियर है। इसके लिए अलग से एक सॉफ्टवेयर भी बना दिया गया है। तकनीकी शिक्षा विभाग के joint director sir doctor Ajay Garg sir ने बताया कि इस बार एडमिशन ज़्यादा लेट होने की वजह से इस बार सिर्फ दो चरण में ही काउंसलिंग होगी। मतलब इस बार फर्स्ट काउंसलिंग होगा और सेकंड काउंसलिंग होगा। जैसा जैसा यहाँ पे आर्टिकल कह रहा है, इसके हिसाब से, इसके अकॉर्डिंग दो यहाँ पे क्या होगा, स्टेप में आपका काउंसलिंग होगा, फर्स्ट काउंसलिंग और सेकंड काउंसलिंग। थर्ड काउंसलिंग और लोकल काउंसलिंग यहाँ पे लेकर के कुछ नहीं मेंशन है। लिखता है पिछले वर्षों तक चार चरण में काउंसलिंग होती थी। जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था कि चार चरणों में आपका क्या है, काउंसलिंग होता था, लेकिन इस बार यहाँ पे दो होने वाला है। आगे लिखता है, यहाँ पे रायगढ़ जिले का वैसे बेसिकली ज़्यादा डिटेल दिया हुआ है, बट फिर भी हम पढ़ लेते हैं। जिले में पॉलीटेक्निक कॉलेज में ये ये विभाग है, जैसे मैकेनिकल, सिविल, ये सब सब्जेक्ट पर सबसे ज़्यादा एडमिशन होते हैं। यहाँ पे प्रिंसिपल सर ने बताया कि अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद, जिसको ए आई सी टी ई बोलते हैं, All India Institute of Technical Education, ठीक है, ये पूरे भारत के जितने भी इंस्टीट्यूट है टेक्नो, ये पूरे भारत के जितने टेक्निकल इंस्टीट्यूट है उन सबको अप्रूवल देता है, ठीक है। जिसमें पहले फेज में बीस अक्टूबर तक, इसके बाद सेकेंड फेज में एक नवंबर तक, और यदि कॉलेजों में सीटें खाली रह जाती हैं, मतलब ये दो दिन के बाद भी अगर सीट नहीं भरता है, तब कॉलेज अपने स्तर पर पंद्रह नवंबर तक मेरिट लिस्ट जारी करेंगे। ये जो कॉलेज अपने स्तर पर जो करेगा, इसी को ही लोकल काउंसलिंग कहते हैं। लेकिन राज्य स्तर पर दो राउंड की काउंसलिंग होगी, लेकिन जो स्टेट वाइज होगा आपका क्या होगा, दो राउंड की काउंसलिंग होगी, फर्स्ट काउंसलिंग होगी और सेकेंड काउंसलिंग होगी। तो इसके रिगार्डिंग जल्द ही आपका न्यूज़ आने वाला है पॉलीटेक्निक के लिए, फार्मेसी के लिए, इंजीनियरिंग के लिए, यानी कि पीपीटी, पीटी और पीपीएसटी के लिए जल्द ही अब काउंसलिंग का डेट आने वाला है। दो तीन दिन में जल्द ही आ जाएगा। तो आप CGDT की साइट पर विजिट करते रहें। मुझे न्यूज़ आता है तो मैं आपको वीडियो के थ्रू बताऊंगा, आपको अगर न्यूज़ आता है तो आप मुझे भी शेयर कर सकते हैं।